Som Roy का नमस्कार। रोज़ की तरह आज एक बहुत अच्छे विषय पर हम बात करेंगे। आज की जो कहानी है वो मन के विश्वास पर आधारित है। अगर आप में विश्वास है तो आप जीवन में कुछ भी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपके मन में विश्वास नहीं है, संकल्प ले, वो काम में नहीं आता है। कभी ये गांव में अकाल पड़ गया, बारिश नहीं हुआ, लंबे दिन तक बारिश नहीं हुआ, लोग भूखे मरने लगे और पास में एक साधु रहते थे। और वो साधु का ये महात्म्य था कि वो किसी चीज़ के लिए अगर प्रार्थना करता था तो वो चीज़ घटित होता था। तो गांव के जो बड़े बुजुर्ग थे उन लोगों ने बोला, चलो साधु के पास चलते हैं और उन्हें गुहार लगाते हैं कि वो प्रार्थना करे तो बारिश हो जाएगा। सभी लोग साधु के पास गए और गुहार लगाए। साधु बोले, ठीक है, मैं आप सभी के लिए प्रार्थना करूँगा, लेकिन अगर आप मेरे पे विश्वास करेंगे और मेरी प्रार्थना पे विश्वास करेंगे तो मेरा विश्वास बारिश ज़रूर हो जाएगा। तो साधु उस गांव में आए, एक ऊंचे स्थान पर बैठे और प्रार्थना शुरू किए। कुछ समय प्रार्थना करने के बाद आकाश में उतना ही सूर्य का प्रकाश था, बारिश नहीं हुआ। लोग आपस में इधर उधर देख रहे थे, आकाश में भी देख रहे थे, बारिश नहीं हो रहा था। इधर साधु अपने प्रार्थना में बैठे थे। ऐसे करते करते शाम होने वाला था। आखिर में एक वृद्ध आया। जब वह वृद्ध आके पहुंचा तो आकाश में बादल भी आया और बारिश भी बरसने लगा। तो सभी लोग नाचने लगे, साधु को कंधे में उठाने लगे और साधु को कंधे में उठाकर सभी लोग नाचने लगे। साधु बोले, रुको रुको। साधु बोले कि आप सभी के वजह से बारिश नहीं हुआ, अगर बारिश हुआ तो आखिर में जो वृद्ध आए उन्हीं के विश्वास पर बारिश हुआ। लोग बोले, कैसे? आप सब तो आए, लेकिन आप किसी के मन में ये विश्वास नहीं था कि बारिश होगा, लेकिन वृद्ध को ये विश्वास था बारिश होगा, इसीलिए वो छतरी लेकर आए थे। इस कहानी में ये मोरल से, अगर आप जीवन में कुछ करना चाहते हैं, कुछ पदक्षेप ले, ले रहे हैं, तो आपके मन में दृढ़ विश्वास होना चाहिए। अगर आपके मन में दृढ़ विश्वास है तो आप जो भी संकल्प लेंगे वो सिद्ध हो जाएगा। आज के लिए इतना। नमस्कार।